नमस्कार, kahanisangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से श्रावण माह के अठारहवें अध्याय के महात्म्य को श्रवण करेंगे। इसे सुनने सुनाने से भगवान bolenath की कृपा से धन वैभव की प्राप्ति होती है। कथा श्रवण करने के बाद यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। कमेंट में भगवान bolenath की जय अवश्य लिखें। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। भगवान bolenath कहते हैं, हे सनत कुमार, अब मैं तुम्हें श्रावण शुक्ल दशमी के महात्म्य को श्रवण कराता हूँ। इस व्रत को करने वाला धन, यश तथा दीर्घ आयु को प्राप्त करता है। व्रत करने वाला प्रत्येक शुक्ल पक्ष की दशमी को व्रत कर तथा अगले वर्ष आने वाली श्रावण शुक्ल दशमी को इस व्रत का उद्यापन कर देना चाहिए। राजा को राज्य की उन्नति के लिए, कृषक को खेती और वैश्य को व्यापार की उन्नति के लिए, स्त्री को पुत्र प्राप्ति के लिए तथा सभी प्राणियों को धर्म, अर्थ, व्यवसाय की उन्नति के लिए यह व्रत करना चाहिए। इसे आशा दशमी व्रत कहते हैं। दशमी की रात दसों दिशाओं को फूल, फल, चंदन, जौ के आटे से अपने घर आंगन या चौक में अंकित करें। वाहन सहित स्त्री चिन्ह द्वारा चिन्हित करके घी से तैयार किया हुआ नैवेद्य देकर अलग अलग दीपक जलानी चाहिए। इसके बाद ऋतु के फल लेकर अपनी समस्त मनोरथों को कहें, मेरी आशा और मनोरथ पूर्ण हो। इस प्रकार कहकर प्रतिमास दशमी का व्रत करें। ब्राह्मणों को दक्षिणा दें। वर्ष की समाप्ति पर उद्यापन करें। सोने अथवा चांदी के दस दिशा रूप देवताओं की प्रतिमा बनवाकर अपने सगे संबंधियों के साथ स्नान आदि कर अपने घर के आंगन में दिशाओं का क्रम से आवाहन कर पूजा करें। दिशाओं के मंत्र इस प्रकार हैं। हे इंद्री दिशा, इस स्वर्ग का स्वामी इंद्र आपके पास निवास करता है, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। हे अग्नि देवता के रहने से आप अग्नेय कहे जाते हैं। आप तेज शक्ति परा अग्नि हैं। हे अग्नि, आप मेरे लिए वरदान दाहिनी हो। हे यमाय, धर्मराज आपके सहारे इस संसार को चलाते हैं, इसलिए आपको सियमिनी कहते हैं। हे संयमिनी, आप मेरे लिए उत्तम कार्य करने वाली हैं। हे आसे, हाथों में खड़क लिए अत्यंत विकराल रूप मृत्युदेव नेत्रीय स्थान में आपके पास निवास करते हैं, अतः आप नेत्रीय रूपा हैं। आप मेरी समस्त आशाओं को पूर्ण करें। वारुणी भवन के आधार तथा जल जंतु के अधिपति वरुण देव का निवास आप में है। हे वायवे, आप मेरे धर्म के कार्य में तत्पर होकर संसार के आदिकारक प्राण रूप वायु में आप अधिष्ठित हैं, इसलिए आप मेरे आंगन में प्रतिदिन शांति बनाए रखें। हे कावेरी, आप उत्तर दिशा में निवास करती हैं, कुबेर देव का निवास आप में ही है, इसलिए आप मेरे मनोरथों को पूर्ण करें। ईशनई, आप जगदीश शंभु से अलंकृत हैं, मेरे मन वांछित कार्यों को पूर्ण करें। आपको मैं बार बार नमस्कार करती हूँ। सारे विश्व के ऊपर निवास करने वाली सदैव कल्याण दायित्री सनत सनंदन सनत कुमार आदि योगियों के साथ रहने वाली आप मेरी सदा रक्षा करें। सब नक्षत्र, ग्रह, तारागण, भूत, प्रेत, विनायक तथा भक्ति युक्त मन से जिन देवी देवताओं का मैंने पूजन किया है, वे सब मुझे अभीष्ट सिद्धियां देने वाले हैं। सूर तथा सर्प तथा नेबले के नीचे के लोक में आप सेवित हैं, अतः आप मेरे नाग तथा नाग कन्याओं के साथ प्रसन्न हों। उपरोक्त मंत्रों से बोलकर पुष्प, धूप आदि से पूजन करके अलंकार, फल, वस्त्र आदि ब्राह्मण को दें। इस विधान द्वारा पूजन कर समापन कर प्रणाम करें। फिर मित्र बंधु बांधवों सहित भोजन करें। इस प्रकार आदर भक्ति के साथ जो दशमी का व्रत करता है उसकी समस्त इच्छाएं पूर्ण होती हैं। यह सनातन व्रत विशेष रूप से स्त्रियों के लिए है। यह व्रत धन, यश, दीर्घायु तथा सभी इच्छाओं को पूर्ण करने वाला है। यह व्रत मोक्ष प्रदान करने वाला है। दर्शकों, ये थी हमारी आज की प्रस्तुति। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।